हेलो दूस्तों आप लोग कैसे उमीद करती हूं कि आप लोग अच्छे होंगे आज मैं मचली बना रही हूं तो देख लिजें पहले मैं मचली को फ्रेस कर लूँगी बना लूँगी तो इसमें बहुत टाइम लगता है यह चोटी मचली है बीच वाली तो मैं इसे सफाई करक और देखी बनाने के बाद फिर मैं इसे धोलूँगी तो चली यहां पर मसाला ले लेते हैं हम यहां पर टमाटर लॉसून जीरा गुल मिरिच और यहां पर सर्सो और बाद में इसमें हम एट करेंगे मिर्च और हल्दी नमक तो यहां पर मिक्स करके फ्राई कर रहे हैं तो देखिए कितना प्यारा दिख रहा है और कितना टेस्टी लगेगा जब खाएंगे हम लोग चलते हैं ट्रिक नमर 2 के तरफ यहां पर मेरे पास चावल बचा हुआ था और मचली बनाई हूं तो दूद तो खाएंगे लोग नहीं तो मैं सोची क्यों ना एक न्यू ट्रिक अ लेते हैं हम आज इसमें हम चेनी एट कर लिए फिर हम इसे चलाते रहेंगे दूद थोड़ी सी गारी हो जाए और उबा लाने लगे तब हम इसमें चावल डाल देंगे और यह चावल मेरा पहले से बना हुआ था और थोड़ी सी चावल बची हुई थी उसी का मैं खीर बना ही लेते हैं तो यहां पर देखिए हम चलाते रहेंगे और यह कितना जली बनेगा और आसान भी है और ज्यादा इसमें कोई समान की जरूरत भी नहीं है तो हम जली से इसे बना लेंगे यहां पर देख सकते हैं कि यह फिर निकारा हो चुका है और खीर बन के तयार हो चुका प्याले में रखे रह meantime निकाल लिया एक बावर रह बावल और यह गारा और यह ठोरह सा इसमें बदाम एंट करऊ Saya आप जितना चाहे एड कर सकते हैं और ये देखिए कितना प्यारा लूप किसका लग रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी होगा एक बाप जो ट्राइ किजिएगा जब भी आपके घर मचली आए तो दूत का इस्तमाल ऐसे ही कर ले तो बहुत जली और आसानी से बन जाएगा